Hi everyone, I am Priyanka and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही spongy और जालीदार dhokla ki recipe. बहुत ही सिंपल रेसिपी है ये। आप वीडियो में देख सकते हैं कि ढोकले में कितनी जालियाँ बनी हैं, कितना spongy है और कितना जूसी है ये। और सिर्फ कम इंग्रेडिएंट में, घर में जो इंग्रेडिएंट होते हैं उन्हीं के साथ हम बनाएंगे बिल्कुल मार्केट जैसा जालीदार dhokla. टेस्ट में तो ये ज़बरदस्त है, बहुत ही यमी लगता है। और एक बार आप इस रेसिपी से dhokla बनाएंगे तो कभी भी आपका जो dhokla है ना घर पे ख़राब नहीं होगा, हमेशा ऐसा जालीदार, जूसी और spongy बनेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है दो बड़े चम्मच oil. अगर छोटी चम्मच से देखें तो छः चम्मच आपको oil लेना है। आप चाहे तो मूंगफली वाला oil भी ले सकते हैं। अब इसमें हम पाउडर चीनी डालेंगे एक बड़ा चम्मच और आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे नींबू का सत। तो मेरे पास पाउडर फॉर्म में था तो पाउडर फॉर्म में ये लगभग आधा चम्मच जो होता है ना वो फ्लैट करके बस उतना ही लेना है और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। सारा जो मेज़रमेंट है वो बराबर होना चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, नहीं तो dhokla ख़राब हो जाएगा। इसके बाद जब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए, आप चाहे तो पानी की हेल्प से इसको मिक्स कर सकते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर डाला है 1 cup के अराउंड पानी और अब हम इसमें डाल देंगे बेसन। तो मैंने वन एंड हाफ कप बेसन लिया है और इसे अच्छे से मिक्स करना है, एक स्मूथ कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाना है। आप चाहे अगर आपको पानी लगता है तो इस टाइम पे थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए, पर पानी नहीं लगेगा अगर आप मेज़रमेंट सही रखेंगे तो। तो बिल्कुल इस तरह का जो कंसिस्टेंसी है, बिल्कुल कंसिस्टेंसी ध्यान से देख लीजिए, ऐसी ही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे पिंच ऑफ hing. हींग का फ्लेवर अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज स्किप कर दें। और फिर इसमें डालेंगे छोटी चम्मच जो होती है ना, उससे आधा छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमको मिक्स करना है और अब हम इसको 10 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे ताकि जो बेसन है वो थोड़ा सा फूल जाए। इसको 10 मिनट के लिए आपको रखना ही है, एटलीस्ट कम से कम आप 10 मिनट नहीं रख सकते तो 5 मिनट तो ज़रूर रखिए। अब क्या करेंगे, 5 से 10 मिनट के बाद अब हम इसमें baking soda डालेंगे। तो सोडा की क्वांटिटी जो है हाफ चम्मच होनी चाहिए। तो जो हमारी छोटी चम्मच है उससे हाफ चम्मच सोडा डालना है आपको। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे कुछ बूंदें नींबू की। तो लेमन जूस आप डाल दीजिए, लगभग आधा चम्मच लेमन जूस। और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से आपको अब मिक्स करना है। ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टाइम पे आपको अच्छे से बैटर को मिक्स करना है क्योंकि इसी टाइम पे जो सारा बैटर है वो फूल जाएगा। जब हम स्टीम करेंगे तब वो ज़्यादा नहीं फूलेगा। इसी टाइम पे आपको सारा बेसन फुला लेना है। तो फटाफट से ये प्रोसेस करना है, बिल्कुल ऐसा क्रीमी टेक्सचर हो जाए। इसके बाद अब हम इसको स्टीमर में डालेंगे। तो मैंने पहले ही प्लेट को ग्रीस करके स्टीमर में सेट कर दिया है। oil से ग्रीस कर लें और फटाफट से सारा बैटर इसमें डाल दें। और अब हम इसको कवर करके हाई फ्लेम पे लगभग 15 मिनट के लिए पकाएंगे। ध्यान रखिए फ्लेम जो है हाई होनी चाहिए और 15 मिनट तक हमको इसको पकाना है। 15 मिनट से पहले बिल्कुल भी चेक नहीं करना है।
पंद्रह मिनट के बाद आप देखेंगे कि dhokla बिल्कुल अच्छे से पक जाएगा। एक नाइफ़ की हेल्प से आप इसको देख लीजिए कि अंदर से ये पका है या नहीं। नाइफ़ आपका क्लीन आता है, इसका मतलब जो dhokla है बिल्कुल पक चुका है। अब तो थोड़ा सा ठंडा हो जाए, आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत spongy बना है। अब हम इसको अनमोल्ड करेंगे, पर जब तक ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हो जाता तब तक आप इसको अनमोल्ड ना करें। तो ये हल्का सा ठंडा हो गया है और मैं इसको अनमोल्ड कर रही हूँ तो ये इजीली अनमोल्ड हो जाएगा। अगर आप गरम-गरम निकालेंगे ना तो dhokla टूट जाएगा, क्योंकि dhokla बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो स्टीम की वजह से वो चिपक जाएगा और अच्छे से निकलेगा नहीं। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा जालीदार dhokla बन के रेडी हुआ है। अब फटाफट से तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक से डेढ़ छोटा चम्मच oil, बहुत ज़्यादा oil नहीं डालना है, एक से दो छोटे चम्मच oil डालेंगे। इसमें डालेंगे सरसों के दाने, कड़ी पत्ता, ग्रीन चिली और इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम सौटे कर लेंगे। जब ये अच्छे से पक जाए इसमें हम डाल देंगे sugar एक छोटा चम्मच। इसी के साथ हम इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसके बाद जब इसमें थोड़ा सा उबाल आ जाए इसके बाद हम इसमें लेमन जूस डाल देंगे। लेमन जूस डालने से जो है वो बहुत ही खट्टा मीठा सा टेस्ट आता है, तो ज़रूर डालें। थोड़ा सा नमक डालें। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अच्छा एक उबाल आ जाए इसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए इसके बाद हम इसको पोर करेंगे हमारे ढोकले में। बहुत गरम-गरम आप इसको एकदम से ना डालें, थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए, ल्यूक वार्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और अब हम इसको पोर कर देंगे हमारे ढोकले में। तो इस टाइम पे क्या होगा, जितना पानी आप इसमें डालेंगे उतना पानी जो है वो dhokla पी लेगा। और पानी डालने के बाद इसको आप छोड़ दीजिए आधा घंटे के लिए और आधे घंटे के बाद आप इसको कट कीजिए तो ये बहुत अच्छे से कट होगा और बहुत ही जूसी, यमी और टेस्टी लगेगा। सारे फ्लेवर जो है इसमें चले जाएंगे और आधे घंटे के बाद ये dhokla बिल्कुल रेडी हो जाएगा खाने के लिए, सर्व करने के लिए। आप चाहें तो इसके साथ कोई भी कोकोनट की चटनी या ग्रीन चटनी सर्व कर सकते हैं या टमाटो केचप के साथ। ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप देख सकते हैं ये बहुत आसानी से कट रहा है, बहुत ही यमी लगता है, इतना सॉफ्ट और इतना जूसी dhokla बनता है ये। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। फर्स्ट टाइम में ही आपकी जो dhokla है वो बहुत अच्छा बनेगा। कई बार dhokla बनाने में बहुत सारी परेशानियां आती हैं, पर इस रेसिपी को अगर आप अच्छे से देखेंगे, एक एक चीज़ नोट करेंगे तो आपका dhokla कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो I hope आपको मेरी सिंपल सी dhokla की recipe पसंद आई होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई रेसिपी डालूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। अब मैं मिलूंगी अपनी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए stay safe, bye bye and thanks for watching.